अगर आप 5000 की एसआईपी कर रहे हो और आप ये सोच रहे हो कि 2 करोड़ रुपए बना लूंगा, वो भी लॉन्ग टर्म में, सो ये सच है। इसके कुछ बेनिफिट्स बताऊंगा, इसके कुछ नेगेटिव्स बताऊंगा और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग की रियल पिक्चर आपके सामने रखने वाला हूं कि एक्चुअली में आपको इक्विटी के अंदर ही क्यों इन्वेस्ट करना चाहिए और कहीं और आपको इन्वेस्ट क्यों नहीं करना चाहिए। सो, आपके सामने ये पूरी की पूरी पिक्चर क्लियर होने वाली है। I would highly recommend कि अगर आप एक नए इन्वेस्टर हो, अगर आप एक मिड टर्म इन्वेस्टर हो जिसको इन्वेस्ट करते हुए 2-3 साल हो चुके हैं, तो डेफिनेटली ये जो वीडियो है ये आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, because कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स इसके अंदर है जो शायद आप कभी भी अपनी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग की जर्नी में कंसिडर नहीं करते। मेरा नाम है abhishek upadhyay, आप देख रहे हैं CoffeeThinkers। इसी तरीके की लॉजिकल वीडियोस आपको पसंद है जो रियल लाइफ के ऊपर बेस्ड होती है, प्रैक्टिकल इंफॉर्मेशन पे बेस्ड होती है, सो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। डायरेक्टली चलते हैं वीडियो की साइड। सबसे पहले समझते हैं इक्विटी मार्केट के अंदर लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करने के बेनिफिट्स क्या होते हैं। सबसे पहला बेनिफिट होता है कि अगर आप इक्विटी मार्केट में लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करते हो तो आप पे कोई टैक्स नहीं लगता। अब बोलोगे यार ये तो उल्टी बात कर दी है आपने कि टैक्स कैसे नहीं लगता। देखो, अगर आप एक एफडी कराते हो, जैसे ही एफडी, जैसे ही एफडी की मैच्योरिटी होती है वो आपके अकाउंट में आएगी और एक सर्टेन अमाउंट के बाद अगर आप इंटरेस्ट कमाओगे तो उसके ऊपर आपका टैक्स लग जाता है अगर आप एफडी में इन्वेस्ट कर रहे हो। सेम चीज आपको आरडी के अंदर देखने को मिलती है कि भाई जैसे ही पैसा कमाया वैसे ही उसके ऊपर टैक्स लग गया। पीपीएफ ईपीएफ के अंदर टैक्सेस नहीं लगते, लेकिन जो लॉक इन पीरियड है वो बहुत ज्यादा लंबा होता है और आप चाहो या ना चाहो आप वहां से पैसा निकाल नहीं सकते, सिर्फ और सिर्फ थोड़ा बहुत पैसा निकाल सकते हो। वहीं पे जो इक्विटी इन्वेस्टिंग होती है इसके बहुत अलग-अलग बेनिफिट्स होते हैं। अगर हम टैक्स सेविंग पर्पस की बात करें तो भाई ईएलएसएस mutual funds होते हैं जिसमें अगर आप पैसा डालते हो तो आपके टैक्स बेनिफिट देखने को मिलेंगे। वहीं पे अगर हम इक्विटी मार्केट की बात करें तो वहां पे आपने 1 करोड़ कमाए, 100 करोड़ कमाए, उस पर आपका टैक्स नहीं लगेगा क्योंकि आपने उसको बेचा नहीं है। सो, जब तक इक्विटी मार्केट में, म्यूचुअल फंड में, स्टॉक के अंदर अगर आप सेल नहीं करते तो उसको हम कहते हैं अनरियलाइज्ड गेन। अब अनरियलाइज्ड गेन का मतलब ये है भाई वो नंबर नंबर दिख रहे हैं आपको, आपके अकाउंट के अंदर हिट ही नहीं हुआ, मतलब आपके पैन कार्ड के ऊपर वो पैसे नहीं चढ़े। तो इसका ये मतलब है गवर्नमेंट ये कंसिडर करती है कि भाई इस बंदे ने पैसा नहीं कमाया है, ये तो पेपर मनी है, इसके अंदर रियलाइजेशन अभी नहीं हुई, अभी इस पैसे को उसने रियलाइज नहीं करा, प्रॉफिट बुक नहीं करा। सो इसी वजह से इक्विटी सिर्फ और सिर्फ एक ऐसी चीज है जिसके अंदर आपको रिटर्न्स एक्स्ट्राऑर्डिनरी मिलते हैं। इसी के साथ साथ जब तक आप उसे बेचोगे नहीं तो आपके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगेगा। इसी के साथ साथ ये आपकी खुद की मर्जी है कि आपको कितने शेयर्स बेचने हैं, कितने एनएवी बेचने हैं और उसी के बेसिस के ऊपर आपका टैक्स कैलकुलेट होगा। तो सबसे पहला बेनिफिट इक्विटी के साथ ये आता है कि आपको टैक्स बेनिफिट बहुत ज्यादा मिलते हैं। अब इसमें बहुत सारे कमेंट आ सकते हैं कि कल आपने वीडियो बनाई थी 30% टैक्स स्लैब हो गया और ये सारी चीजें, ये मैं एंड ऑफ द वीडियो भी कवर करने वाला हूँ, तो उसके लिए आप वीडियो पूरी देखते रहना। अब चलते हैं सेकंड पॉइंट की साइड। सेकंड मेजर पॉइंट है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के अंदर कि यहाँ पे ना कंपाउंडिंग बहुत मस्त होती है। देखो कंपाउंडिंग क्या होती है कि मान लो आपने 10 रुपए इन्वेस्ट करे, उस पर आपको 10% का रिटर्न मिले तो अब 11 हो गए।
अगले साल जब दोबारा आपको इंटरेस्ट मिलेगा तो जो पहला आपका प्रिंसिपल अमाउंट था जो कि था दस रुपए, और अब आपने एक रुपए एक्स्ट्रा कमाए क्योंकि दस परसेंट का रिटर्न मिला, तो आपका ओवरऑल पोर्टफोलियो साइज हो गया ग्यारह रुपए। तो दोबारा अगर आप दस रुपए कमाओगे तो आपको ग्यारह रुपए के ऊपर पैसा मिलेगा, ग्यारह रुपए के ऊपर आपको रिटर्न्स मिलेंगे, और इसको हम कहते हैं कंपाउंडिंग। जो stock market होती है ना, इसके अंदर बहुत तगड़े तरीके से कंपाउंडिंग काम करती है। अगर आप पांच सात साल के लिए देखोगे तो आपको लगेगा यार पैसा ना इतना ज्यादा बढ़ नहीं रहा, लेकिन जैसे ही आप टेन्योर को एकदम से बढ़ा दोगे, मतलब पांच सात साल को बना दोगे, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल, तो जो कंपाउंडिंग है ना वो इतने तगड़े तरीके से काम करेगी कि भाई आपका जो पैसा है वो इतना ज्यादा जल्दी डबल होना शुरू होगा, आपको पता ही नहीं चलेगा। आपने प्रिंसिपल अमाउंट लगाया होगा पचास हजार रुपए और वो कब पांच करोड़ बन जाएगा आप खुद रियलाइज भी नहीं कर पाओगे। तो इसलिए टेन्योर बहुत ज्यादा जरूरी होता है और कंपाउंडिंग बहुत अच्छी चीज होती है जो कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को मिलती है। Third, low risk. देखो जो इक्विटी मार्केट होती है ना, जितना लंबा टेन्योर आपका इसके अंदर होगा उतने ज्यादा जो रिस्क है वो आपके कम होते रहेंगे। ऐसा क्यों? देखो लेट सपोज एक बहुत बड़ा बबल आता है दो हज़ार नौ का क्राइसिस, जिसके अंदर लेमन ब्रदर्स क्राइसिस आया, जिसके अंदर पूरी पूरी दुनिया तबाह हो गई, you know दो तीन साल तक बाजार नहीं चला। लेकिन आप कहते हो कि भाई मेरे को तो पच्चीस साल तक इन्वेस्ट करना है, मैं दे दनादन हर महीने पाँच हजार, पाँच हजार, पाँच हजार की एस I P करता रहता हूँ। इससे क्या होगा, इससे जो आपका पैसा होगा वो लोअर साइड लगना शुरू हो जाएगा और इसी वजह से आप काफी सारा पैसा कमा पाओगे लॉन्ग टर्म में, बिकॉज जो मार्केट होती है वो देखा गया है लॉन्ग टर्म में ऊपर ही जाती है, जैसे इंसान लॉन्ग टर्म में भगवान के पास ही जाता है, ठीक है। तो इसी वजह से अगर आप बीस साल पच्चीस साल तक इन्वेस्ट करते हो तो जो रिस्क है कि आप पैसा खो दोगे वो ऑलमोस्ट ना के बराबर हो जाता है और जो रिटर्न के चांसेस है वो ऑलमोस्ट आपके गारंटी हो जाते हैं, क्योंकि जो मार्केट है वो हमेशा कहाँ जाती है, ऊपर जाती है। सो आई होप आपको समझ आ गया होगा लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के बेनिफिट्स। अब मैं आपको दिखाता हूं कि अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग करते हो तो आप कितना ज्यादा पैसा कमा पाओगे, वो भी कम से कम रिस्क लेकर के। तो डायरेक्टली स्क्रीन पे चलते हैं। तो स्क्रीन के ऊपर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा मैंने पांच हजार की एस I P pick करी है। अप्रॉक्सीमेटली बीस परसेंट के रिटर्न हमने अज्यूम करे हैं, इसको हम अट्ठारह कर लेते हैं, करीब करीब अठारह उन्नीस के आसपास मिड कैप स्मॉल कैप में इतना मिल जाता है। बीस साल अगर आप इन्वेस्ट करते हो, सिर्फ और सिर्फ आप इन्वेस्ट करने वाले हो बीस साल के अंदर बारह लाख रुपए जो एज अ इन्वेस्टर आप इन्वेस्ट करोगे, लेकिन मार्केट आपको जो इंटरेस्ट देगा वो देगा सत्तानवे लाख रुपीस। वहीं पे जो मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा आपको वो बनेगा करीब करीब एक करोड़ दस लाख रुपए का। अब देखो यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे आपको देखना है ये कंपाउंडिंग का बहुत प्यारा चार्ट इन्होंने दिया हुआ है। अगर आप यहाँ पे देखोगे जो चौदह साल है यहाँ पे कोई मेजर रिटर्न नहीं बने, लेकिन जो उसके बाद के पांच साल हैं उसके अंदर जो कंपाउंडिंग हुई है वो इतनी शानदार हुई है और जो मेजर पैसा बना है वो लास्ट के पांच साल में बना है। तो इसी वजह से जो कंपाउंडिंग है वो लंबे समय में बहुत अच्छे तरीके से काम करती है। ये इसका एक बेसिक आइडिया आपको दे दिया मैंने।
अब बात करते हैं कि भाई अब एक तो बना दिया, 2 करोड़ के लिए क्या करना पड़ेगा? 2 करोड़ के लिए आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा। दो करोड़ के दो करोड़ के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ अपना टेन्योर बढ़ाना है। टेन्योर कितना बढ़ाना है? सिर्फ और सिर्फ 4 साल। मतलब सोचो अभी भी आप इन्वेस्ट पांच हजार रुपए ही कर रहे हो और सिर्फ और सिर्फ 4 साल बढ़ा दिया आपने, तो जहां आप पहले कमाए थे 1 करोड़ 10 लाख रुपए, अगले 4 साल के अंदर आप कमाने लग गए कितने? 2 करोड़ 22 लाख रुपए के आसपास। तो सिर्फ और सिर्फ ये बेनिफिट्स होते हैं कंपाउंडिंग के कि अगर आप थोड़े लंबे समय तक इन्वेस्ट करते हो तो 4-4 साल में आप 1-1 करोड़ रुपए कमा सकते हो। क्यों? क्योंकि आपको कंपाउंडिंग मिल रही है, आपको इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट मिल रहा है। तो अभी तक आपको एक चीज समझ आ गई होगी कि भाई कंपाउंडिंग काम करती है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के बेनिफिट समझा दिए। अब बात करते हैं कुछ इंटरेस्टिंग चीजों के बारे में। अभी तक आपको मजा आ रहा होगा कि भाई पैसा ही पैसा होने वाला है लॉन्ग टर्म के अंदर, बेनिफिट और सब तो समझा दिया, लेकिन अधूरा ज्ञान ना काफी ज्यादा खतरनाक होता है, तो कुछ रियलिटी चेक भी हम दिखा देते हैं। सबसे पहली चीज, यहाँ पे हमने एब्सोल्यूट रिटर्न की बात करी है। अगर हम इन्फ्लेशन एडजस्टेड रिटर्न की बात करें तो 4% का एवरेज जो इन्फ्लेशन अगर मैं हटा दूं तो आपका जो पैसा है वो 24 साल के अंदर करीब करीब 1 करोड़ 10 लाख रुपए के आसपास होगा। कोई बुरा रिटर्न है, बहुत अच्छा रिटर्न है, बुरा बिल्कुल भी नहीं है। इन्फ्लेशन एडजस्टेड रिटर्न 4%, अभी 6-7 का इन्फ्लेशन चल रहा है, आने वाले टाइम पे कम हो जाएगा, तो हमने एवरेज 4 का लिया है। पर प्रॉब्लम यहाँ पर ये नहीं है कि जो इन्फ्लेशन है वो 4% का है, प्रॉब्लम यहाँ पर ये है सेगमेंटल इन्फ्लेशन जो है वो 11 से 12% के आसपास है। अब देखो दो तरीके के इन्फ्लेशन होता है, एक तो नॉर्मल जीडीपी इन्फ्लेशन होता है हमारा कि भाई हमारे ओवरऑल देश के अंदर कितनी महंगाई दर से हमारा देश ग्रो कर रहा है, कितना ज्यादा महंगाई दर है हमारे देश के अंदर। दूसरा आता है कि कुछ पर्टिकुलर सेगमेंट्स के अंदर कितना इन्फ्लेशन है। जैसे अगर आप हेल्थ केयर की बात करते हो तो 14% अप्रॉक्सीमेटली इन्फ्लेशन होता है हेल्थ केयर के अंदर। इसी के साथ साथ अगर आप कंज्यूमर की बात करते हो कि भाई कंज्यूमर के अंदर कितनी महंगाई चल रही है, वहां पे करीब करीब 10% के आसपास की इन्फ्लेशन आपको कंज्यूमर ड्यूरेबल में देखने को मिलेगा। तो वहीं पे अगर आप सेगमेंटल इन्फ्लेशन की बात करो तो वो बहुत ज्यादा है। तो ओवरऑल तरीके से आप मान सकते हो कि 10% के आसपास आपका सेगमेंटल इन्फ्लेशन होने वाला है इन अ लॉन्ग रन। तो आपको ये चीज समझनी पड़ेगी कि आज से 25 साल के बाद अगर आपने रियल टर्म में 1 करोड़ कमा भी लिया तो कोई बेनिफिट नहीं है, क्योंकि आपको पता है एनसीआर जैसी जगह के अंदर कोई भी घर बार नहीं मिलता 1 करोड़ के अंदर। इसी के साथ साथ अब एक और इंटरेस्टिंग चीज समझाता हूं कि जब आप 5000 की एसआईपी करते हो ना तो आप बहुत ज्यादा सीरियस होते हो, आप सोचते हो कि भाई मैंने दुनिया जीत ली है और अब मेरे को तो धरती फाड़ करके आगे निकल जाना है। तो आप क्या करते हो, आप ये बोलते हो कि भाई मुझे कुछ अच्छे mutual funds बता दो, मैं आपको बताता हूँ कुछ अच्छे mutual funds. और अगर आपने इस लॉजिक को समझ लिया ना, आपकी जिंदगी बहुत सुकून से कटेगी और शायद आप इससे ज्यादा पैसा कमा पाओ। जब तक आप 5000 की एसआईपी कर रहे हो तो, तो, आप, तो आपके पोर्टफोलियो में 2 3 4 mutual funds होने चाहिए, बहुत ज्यादा नहीं होने चाहिए और कोई सेंस भी नहीं बनता इनका। जैसे आप एक मिड कैप mutual fund रख सकते हो, जैसे हो गया मोतीलाल ओसवाल हो गया, QUANT का एक मिड कैप mutual fund हो गया। इसी के साथ साथ आप एक फ्लेक्सी कैप रख सकते हो, जैसे QUANT का फ्लेक्सी कैप हो गया, ठीक है। इसी के साथ साथ आप एक मल्टी कैप रख सकते हो, जो कि हो गया Nippon India multi cap mutual fund. इसके अलावा अगर आप 5000, 7000, 10,000 की एसआईपी कर रहे हो, आपको कोई दूसरा mutual fund लेने की जरूरत नहीं है।
ओवरऑल जो आपका पैसा है वो डाइवर्सिफाई हो गया, आपको 10, 15, 50 mutual fund की जरूरत ही नहीं है। तो पहली चीज हो गई ये। दूसरी चीज, अगर आपको लगता है कि भाई मैं स्विंग भी ले लूं, कि अभी तो आप कह रहे थे कि बैंकिंग एंड फाइनेंस में करो, देखो आप ये समझो कि अगर पैसा छोटा है तो अगर आपको भगवान भी आके आपके कान में बता देना कि बेटा यहाँ पे इन्वेस्ट करते 10 गुना पैसा हो जाएगा, तो भी वो आप मत करना, तो भी वो नॉनसेंस बात होगी। क्यों होगी? मैं भगवान को इसलिए बीच में लेकर के आ रहा हूँ क्योंकि अगर भगवान आपके कान में आके बोले कि बेटा तू पढ़ाई कर, भगवान आपके आके कान में बोले कि भाई आकर के तो जिंदगी में आगे बढ़, क्योंकि भगवान खुद नहीं आएंगे। जो लोग भगवान पे बहुत ज्यादा मानते हैं वो गुरु गुरु के चक्कर में पड़ जाते हैं और गुरु बहका देते हैं लोगों को। सो इसी वजह से मैं भगवान को नहीं ला रहा, मैं उन गुरुओं को ला रहा हूँ जो कहते हैं कि भाई आप ना यहाँ पर जाकर के इन्वेस्ट कर दो, आपकी जिंदगी बदल जाएगी। देखो कि भाई आप ये समझो पांच हजार रुपए के अंदर अगर आप ये समझ रहे हो कि बहुत सारा पैसा बना लोगे, 10 गुना भी कर लोगे ना पांच हजार रुपए को, तो भी कुछ नहीं होने वाला। तो सबसे पहली चीज, 3 mutual funds में डालो, 2 mutual funds में डालो जो मार्केट में ओवरऑल तरीके से डाइवर्सिफाई करे आपके पैसे को, और उसके बाद अपनी इनकम पे फोकस करो। भगवान हमेशा आपको कहते हैं बेटा कर्म पे फोकस कर, फल की चिंता मत कर। तो पांच हजार रुपए आपका फल है, जितना आप कर्म कर रहे हो तो कर्म करो जिससे फल ज्यादा मिलेगा, जो पैसे होंगे, और उसके बाद भगवान आपकी और सहायता करेंगे और जो पांच हजार पे कंपाउंडिंग होंगी उससे आप और ज्यादा पैसा कमाओगे, राइट। तो किसी के चक्करों में मत पड़ो, जिंदगी के अंदर पैसा कमाने पे फोकस करो। जो लोग कहते हैं कि पैसा बेकार चीज है, उनसे जाकर के ये बोलो कि आप अपना बैंक अकाउंट दिखाओ। अगर आपके पास 100-200 करोड़ रुपए ना, तो बोलो पैसा बेकार चीज है। अगर आपके पास उतना पैसा नहीं है तो, तो भाई आप भी कमाओ, मुझे भी कमाने दो, because बिना पैसे के ना आपको हेल्थ केयर देखने को मिलेगी। अगर आपकी फैमिली किसी भी रीजन पे बीमार होती है ना तो आप परेशान हो जाओगे, आपको दाल चावल रोटी तक नहीं देंगे अगर आप लेने गए हो और आपके पास कम पैसा है। तो पैसे की कीमत समझो, देशभक्ति करो, सब चीज करो, लेकिन अपनी जिंदगी को इतना स्ट्रांग बना लो कि आपको किसी की जरूरत ना पड़े। और I hope आपको ये समझ आ गया होगा कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग अच्छे हैं और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के प्रो क्या है, कॉन्स क्या है। और ये सारी चीजों के साथ भी अब कुछ लोग बोलेंगे कि भाई टैक्स जो 30% लगने वाला है, देखो चाहे आप बॉन्ड इन्वेस्टिंग कर लो, चाहे आप डेट इन्वेस्टिंग कर लो, चाहे आप एफडी में इन्वेस्टिंग कर लो, बेस्ट रिटर्न या तो आपको रियल एस्टेट दे सकता है अगर आपको हाईवे के साइड वाली जमीन मिल गई, जो बहुत ज्यादा मुश्किल काम है और टिकट साइज भी बहुत बड़ा होता है, या फिर आपको stock market दे सकती है। तो stock market दे रही है तो भाई अब टैक्स देना पड़ेगा तो देना पड़ेगा। अब देश में रह रहे हैं तो जो रूल्स है वो तो हम फॉलो करेंगे, उसका हम कुछ कर नहीं सकते, और जिस चीज का हम कुछ कर नहीं सकते उस पर बहुत ज्यादा ज्ञानबाजी करने का कोई फायदा होता नहीं है। सो ये वीडियो थी, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.